नमस्कार and welcome to Civiltect मैं हूँ रविशंकर। सभी लोग अपने जीवन में कामयाब होना चाहते हैं। ऐसे में ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आपके घर का आपके जीवन पे पॉजिटिव इफ़ेक्ट होगा या नेगेटिव। अगर आपके घर का main gate vastu ke anusar पॉजिटिव डायरेक्शन में बना हुआ है तो ये आपके जीवन को पॉजिटिव एनर्जी से भर देता है, जिसके साथ आप आसानी से सफल हो सकते हो। यदि आपके घर का main gate गलत जगह है तो ये आपका बैड लक लेके आएगा, जिसके नेगेटिव रिज़ल्ट आपको फेस करने होंगे। लेकिन आपके साथ ऐसा होने से पहले ही आप इसकी जानकारी प्राप्त करके ऐसा होने से रोक सकते हो। नाउ मान लीजिए ये आपके घर का प्लॉट है और इसके एक तरफ़ की लंबाई 90 फुट है, तो आपको इसे टोटल नौ भागों में डिवाइड करना होगा, जिससे आपको इसके एक भाग की लंबाई मिल जाएगी। ना वास्तु के अनुसार पूर्व दिशा के नौ भागों में से पहले दो भागों में और आखिर के दो भागों में मुख्य द्वार बनाना उचित नहीं होगा। एंड दक्षिण दिशा के पहले पाँच भागों में और अंतिम के दो भागों में main gate को ना बनाएँ। पश्चिम दिशा के पहले तीन भाग और अंतिम के दो भागों में main gate नहीं बना सकते हैं और उत्तर दिशा के पहले और अंतिम दो भागों में main gate बनाना उचित नहीं होता है। नाउ पूर्व दिशा के बाकी बचे हुए भागों पे main gate बना सकते हैं। इसी प्रकार अन्य दिशाओं में भी बचे हुए भागों पे main gate बनाया जा सकता है। नाउ उत्तर दिशा में पॉजिटिव एनर्जी और दक्षिण दिशा में नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव होता है, इसलिए दक्षिण दिशा वाले प्लॉट को घर के निर्माण या व्यवसाय भवन के निर्माण के लिए उचित नहीं माना जाता है। क्योंकि उत्तर दिशा में कुबेर जी का वास होता है, इस कारण उत्तर दिशा में बने गेट को घर के आर्थिक विकास के लिए बेस्ट माना जाता है। एंड जिस जगह आपको रेड क्रॉस दिख रहे हैं, उस जगह main gate का होना बहुत ही ज्यादा नेगेटिव होता है। और जहाँ पे येलो क्रॉस दिख रहे हैं वहाँ पे main gate का होना आपके लिए कोई गुड लक तो नहीं होता, लेकिन बैड लक क्रिएट नहीं करता है। इसलिए रेड क्रॉस वाली जगह पे main gate बनाना अवॉइड ही करें। नाउ पिछले कुछ वीडियोस में आपने बहुत सारे कमेंट करके अपने डाउट और सवाल हमारे साथ शेयर किए, उनके जवाब वीडियो के एंड में QNA के रूप में प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। जैसे प्रदीप जी का सवाल है, यदि प्लॉट घुमा हुआ है तो उचित मार्गदर्शन दें। जैसे ये एक प्लॉट है, इसकी उत्तर दिशा बीच में ना होके थोड़ी लेफ्ट या राइट की तरफ है, तो भी आपको अपने प्लॉट की उत्तर दिशा बीच में ही माननी होगी। नाउ राजकुमार जी का सवाल है, हेलो सर, माना कि बहुत बड़ा प्लॉट हो, घर सिर्फ एक कोने में बना हो तो क्या करें? मान लेते हैं जैसे कि आपका बहुत बड़ा प्लॉट है, इसमें आपका घर सिर्फ एक भाग में बना हुआ है, फिर भी आपके घर के प्लॉट की वास्तु दिशाएँ सिर्फ उसी भाग के लिए मान्य होगी जिस भाग में आपका घर बना हुआ है। और विकास जी का सवाल है, प्लॉट का main gate south east में है, घर का मेन एंट्रेंस डोर साउथ में बना सकते हैं क्या? साउथ के सिर्फ इस भाग में ही main gate होना चाहिए और इस भाग में main gate कभी ना बनाए। दिनेश जी का सवाल है, दक्षिण दिशा का प्लॉट है, main gate सर दक्षिण पश्चिम में बना सकते हैं क्या?
वास्तु के अनुसार इस भाग में main gate बनाना उचित नहीं होता है। राहुल जी और शैलेंद्र जी का सवाल है, सीढ़ियाँ कहाँ बनाएं? वास्तु के अनुसार सीढ़ियाँ बनाने की स्थिति का वीडियो आ चुका है, आप उसे देख सकते हैं। और इसी तरह अगर आपके मन में भी कोई सवाल हो तो कमेंट करके जरूर पूछें, इनका जवाब आपको आने वाले वीडियोस में मिल जाएगा। वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए subscribe to Civiltect. Thanks for watching, God bless you.